नमस्कार, Creativity with Radha में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे भरवा मिर्चें। ये मिर्चें बहुत चटपटे और स्वादिष्ट होते हैं। इन्हें आप दाल चावल के साथ, रोटी के साथ और सिंपल पराठों के साथ तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। ढाई सौ ग्राम ताज़े हरे मिर्चें मैंने लिए हैं। देखिए बिल्कुल हरे और बिल्कुल साफ साफ से बहुत सुंदर मिर्चें हैं। इन्हें मैंने धुल कर अच्छे से साफ कर लिया है, कपड़े से पोंछ लिया है। अब हम गैस पर पैन चढ़ा देते हैं, गैस जला देते हैं। पैन हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चुटकी हींग और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया हमने। एक कप बेसन डालकर इसे हम भून लेते हैं। पैन हमारा गरम, इसलिए फटाफट हाथ चलाकर हम इसे भूनते हैं। और जो रोड़ियाँ हैं उल्टे चम्मच से हमने दबा दबा कर चला दिया, इससे ही रोड़ियाँ ख़त्म हो जाएँगी। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है हमने। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बेसन हमारा भुन चुका है, गैस हमने बंद कर दिया। अब एक नींबू का रस हम बेसन निचोड़ देते हैं। नींबू के रस की जगह हम खटाई पाउडर भी ले सकते हैं। और इसमें हम दो छोटे चम्मच तेल भी डाल दिए सरसों का और इन सबको अब हम मिला देते हैं। अब हम मिर्चों को इस तरह से लंबे लंबे चीरे लगा देंगे इसमें और इसके अंदर जो बीजे हैं उसको हम इस चाकू से या हाथ से या किसी चम्मच से निकाल देंगे बाहर इस तरह से। देखिए दूसरा मिर्चा भी ऐसे चीरा लगाया हमने और अंदर के बीजे हम निकाल देंगे। ये इस तरह से देखिए निकल गया। इस तरह से हम सारे मिर्चे कट कर लेंगे। देखिए हमने सारे मिर्चे कट करके बीजे निकाल दिए हैं और मसालों को हाथ से हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। और इस तरह से जब हमने चीरे लगाए हैं उनमें मसालों को अच्छे से भर देंगे और उंगली की सहायता से ऐसे दबा देंगे ताकि मिर्चे में अच्छे से मसाला चिपक जाए। मसालों में हमने तेल डाला है, लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, इसलिए पूरा मसाला मॉइस्चराइज हो चुका है, अच्छे से मिर्चे में चिपक जाएगा और भर जाएगा। इस तरह से हम सभी मिर्चों में मसाले भरते जाएंगे और उंगली से ऐसे दबाते जाएंगे।
ठीक इसी तरह से हम सारे मिर्चों में मसाला भर लेंगे। अब हमने गैस पर पैन चढ़ा दिया है और गैस जला देते हैं और इसमें थोड़ा हम तेल डालते हैं, लगभग एक बड़ा चम्मच, ताकि सारे मिर्चें अच्छे से सिक जाएँ। और मिर्चों को इस तरह से हम पूरे पैन में बिछा देंगे। और थोड़ी देर के लिए हम पैन ढक देते हैं, लगभग एक मिनट। देखिए एक मिनट हो चुका है और हम मिर्चों को इस तरह से पलट देंगे। इस तरह से घुमा घुमा कर हर तरफ से पलट कर हम मिर्चों को सेक देंगे। बस एक एक मिनट के लिए ढकेंगे और खोल कर ऐसे पलट देंगे। मिर्चें बहुत जल्दी सिक जाते हैं, लाल हो जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। देखिए मिर्चें सिक गए हैं, निकाल ले रहे हैं इसे प्लेट में। और जो दूसरे मिर्चें बचे हैं उसे भी हम इसमें फैला देते हैं, रख देते हैं और थोड़ी देर के लिए फिर ढक देते हैं। देखिए खोल दिया हमने और जो मिर्चें सिक गए उसे निकाल लेते हैं। मिर्चों को सिकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, जो फटाफट सिक जाते हैं। लगभग दो तीन मिनट में मिर्चें डालने के बाद सिक कर तैयार हो जाते हैं। देखिए ये तीनों मिर्चें जो रह गए हैं ये भी हमारे थोड़ी ही देर में सिक जाएंगे। ये मिर्चें बहुत चटपटे और स्वादिष्ट होते हैं। इसे आप बिना भूख के भी एक रोटी ज़्यादा खा लेंगे, इतने अच्छे लगते हैं। देखिए सारे मिर्चें सिक कर तैयार हो गए हैं। हम सभी पैन में निकाल लेते हैं। इनको सेकने में हमने बहुत ज़्यादा तेल भी नहीं यूज किया है। ये देखिए इस तरह से चटपटे हरे हरे मिर्चें, स्वादिष्ट मिर्चें तैयार हो गए हैं। इसे आप भी ट्राई करिए और यदि रेसिपी पसंद आए तो अपना अनुभव मेरे चैनल पर ज़रूर शेयर करिए और लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you.